हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम आपको लिए लेकर के आए हैं जो भी एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो सभी एग्ज़ामों में पूछे जाते हैं। तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की ओर। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? बोधगया, राजगीर, आगरा या मध्य प्रदेश? तो इसका सही आंसर है बोधगया। इसका सही आंसर है बोधगया। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में है, आर्य समाज की स्थापना किसने की? तो दोस्तों इसका ऑप्शन है महात्मा गांधी, स्वामी दयानंद ने या भीमराव अंबेडकर ने या सुभाष चंद्र बोस ने। तो इसका सही आंसर हो जाएगा स्वामी दयानंद सरस्वती ने। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? फारसी, देवनागरी या गुरुमुखी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा गुरुमुखी। इसका सही आंसर गुरुमुखी है। दोस्तों जो फारसी है वो उर्दू का लिपि है और देवनागरी है जो हिंदी लिपि है और अंग्रेजी का लिपि रोमन होता है। तो इसको भी साथ साथ में याद करते चलते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो इसका ऑप्शन है चेन्नई, गोवा, कश्मीर, कन्याकुमारी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कन्याकुमारी। ये सबसे दक्षिण में पड़ता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। इसका राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। भारत में सबसे पहले सूर्य अरुणाचल प्रदेश में निकलता है, भारत में। अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में किया जाता है? मलेरिया में या मधुमेह में या रतौंधी में या इनमें से कोई नहीं? तो दोस्तों ये इंसुलिन का प्रयोग हम लोग मधुमेह बीमारी में उपयोग करते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? असम का, केरल का, गोवा का, मुंबई का? तो बिहू है जो असम का प्रसिद्ध त्यौहार है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन बी है या विटामिन सी है या विटामिन डी या विटामिन के। तो आंवले में सबसे ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका ऑप्शन है Lord Curzon, Lord Macaulay, William Bentinck या इनमें से कोई नहीं। तो भारत का जो पहला गवर्नर जनरल था वो था विलियम बेंटिक। इसका राइट आंसर हो जाएगा विलियम बेंटिक। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
कागज का आविष्कार किस देश में हुआ था? दोस्तों इसका ऑप्शन है भारत में, रूस में या फिर इंग्लैंड में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चीन में। चीन में कागज का आविष्कार हुआ था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? वर्धमान या राहुल या सिद्धार्थ या शुद्धोधन? तो दोस्तों गौतम बुद्ध का बचपन का नाम सिद्धार्थ था। वर्धमान महावीर का नाम था वर्धमान महावीर। राहुल गौतम बुद्ध के पुत्र का नाम था। शुद्धोधन गौतम बुद्ध के पिताजी का नाम था। दोस्तों ये सभी साथ साथ में याद करते चलना। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। इसका राष्ट्र राइट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति राष्ट्रपति होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विटामिन ए। विटामिन ए से रतौंधी होती है। विटामिन बी से बेरी बेरी नामक रोग होता है और विटामिन सी से स्कर्वी नामक रोग होता है और विटामिन डी से रिकेटस होता है। तो इस ये सबको भी हम लोग साथ में याद करते चलेंगे। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? केरल का, तमिलनाडु का या असम का या मध्य प्रदेश का? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु का। तमिलनाडु में पोंगल मनाई जाती है। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन है Graham Bell, Thomas Edison, Wright बंधु या जॉन लोगी बेयर्ड। इसका राइट आंसर हो जाएगा जॉन लोगी बेयर्ड। ये टेलीविज़न का आविष्कार किया था। राइट बंधु था वो हवाई जहाज का आविष्कार किया था। थॉमस अल्वा एडिसन था जो कि बल्ब का और ग्राहम बेल टेलीफोन का। इसका शॉर्ट नाम होता है J L Baird, J L Baird. चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। भारत की प्रथम भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजिया सुल्तान। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? ऑप्शन है फेफड़ा, त्वचा, मुंह, गलफड़ा। तो मछली है जो गलफड़े से सांस लेती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन गलफड़ा।